5th semester का जो नेक्स्ट पेपर होना है principles of food science and nutrients का, उसके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूं। दोस्तों यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 1 है, स्वच्छ दूध उत्पादन करने पर मिल्क में जीवाणुओं की संख्या होती है तो दोस्तों कितनी होती है? 5000 से 10,000 प्रति ml होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, सामान्य अवस्था में दुग्ध उत्पादन में बैक्टीरिया की संख्या होती है दोस्तों तो कितनी होती है? तो दोस्तों बैक्टीरिया की संख्या 1 लाख प्रति ml होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बैक्टीरिया में प्रजनन होता है तो बैक्टीरिया में प्रजनन दोस्तों कैसे होता है? बाइनरी फिजन द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किन दुग्ध उत्पादों में जीवाणु का होना लाभदायक होता है दोस्तों? तो दही, पनीर और मक्खन में जीवाणु को होना आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मीसोफिलिक जीवाणु किस तापमान पर वृद्धि करते हैं दोस्तों? तो किस तापमान पर वृद्धि करते हैं? 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, थर्मोफिलिक जीवाणु किस तापमान पर वृद्धि करते हैं? तो 50 से 70 डिग्री सेंटीग्रेड पर वृद्धि करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यीस्ट होते हैं दोस्तों, तो यीस्ट क्या होते हैं दोस्तों? एक कोशिकीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यीस्ट का आकार क्या होता है दोस्तों? तो ये यीस्ट का आकार जो होता है वो 0.0005 से 0.01 mgm होता है मैग्नीशियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, यीस्ट में प्रजनन होता है तो यीस्ट में प्रजनन जो होता है बाई बडिंग द्वारा होता है। कैसे होता है दोस्तों? तो बाई बडिंग द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दूध में पाई जाने वाली फंजाई को कितने भागों में बांटा गया है? तो टू टाइप्स हैं इसके, दो भागों में बांटा गया है, यीस्ट और मोल्ड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एंजाइम शब्द किस भाषा का शब्द है? तो एंजाइम दोस्तों ग्रीक भाषा का शब्द है। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एंजाइम का अर्थ होता है दोस्तों, तो एंजाइम का अर्थ होता है इन यीस्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एंजाइम किस रूप में प्रयोग किए जाते हैं दोस्तों? तो एंजाइम जो होते हैं उत्प्रेरक के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, परऑक्सीडेज एंजाइम किस पर क्रियाशील है? तो परऑक्सीडेज जो एंजाइम होता है H2O2 पर क्रियाशील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, परऑक्सीडेज एंजाइम किस प्रकार के दूध में अधिक होता है? तो दोस्तों ये जो होता है थनैला दूध जो होता है उसमें अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, परऑक्सीडेज एंजाइम किस पीएच पर अधिक सक्रिय होते हैं? तो दोस्तों ये जो 6.8 पीएच पर अधिक सक्रिय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, लाइपेज की अधिकता होती है तो लाइपेज की अधिकता किस में होती है दोस्तों? खीस में होता है। खीस जो भैंस का पहला दूध होता है ब्याने के बाद वो खीस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वसा में जल अपघटन को उत्प्रेरित करने वाले एंजाइम है, तो कौन सा है एंजाइम? तो लाइपेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, लाइपेज अधिक सक्रिय होता है, तो लाइपेज कब अधिक सक्रिय होगा? क्षारीय अवस्था में अधिक सक्रिय होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, फास्फेट एंजाइम होते हैं दोस्तों, तो फास्फेट एंजाइम जो होते हैं अम्लीय तथा क्षारीय होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा एंजाइम रक्त में छनकर आता है दोस्तों? तो कौन सा आता है दोस्तों? एल्डोलोज एंजाइम जो होता है वो छनकर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, प्रोटेज एंजाइम नष्ट हो जाता है तो कितने तापमान पर नष्ट हो जाता है? 70 से 80 डिग्री सेंटीग्रेड पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एमाइलेज कितने टेम्परेचर पर अधिक सक्रिय होता है? तो एमाइलेज जो होता है 30 डिग्री सेंटीग्रेड पर अधिक सक्रिय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे रासायनिक पदार्थ जो सूक्ष्म जीवों द्वारा उत्पन्न किए जाते हैं क्या कहलाते हैं दोस्तों? तो ये जो होते हैं एंटीबायोटिक्स कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एंटीबायोटिक बॉडी में कार्य करते हैं तो शीघ्रता से एंटीबायोटिक जो होते हैं कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एंटीबायोटिक के प्रयोग से किसके अवशोषण में वृद्धि होती है? तो दोस्तों जो होती है इसमें वृद्धि प्रोटीन, विटामिन्स और एमिनो एसिड की में वृद्धि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कार्बनिक पदार्थों का रिडक्शन करता है तो कौन करता है? रिडक्टोज एंजाइम जो होता है करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, दूध में रिडक्टोज की पहचान की जाती है तो किससे की जाती है पहचान? मिथाइल ब्लू इंडिकेटर से पहचान की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एंटीबायोटिक किसको नहीं देनी चाहिए? तो एंटीबायोटिक जो होता है दोस्तों जुगाली करने वाले बच्चों को नहीं देनी चाहिए, बच्चा देने वाले सुअर को नहीं देनी चाहिए, अंडा देने वाली मुर्गी को नहीं देनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एमाइलेज कितने प्रकार के होते हैं? तो एमाइलेज एंजाइम जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, alpha amylase and beta amylase. Next question है दोस्तों, हार्मोन शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? तो स्टार्लिंग जो है, स्टार्लिंग उन्होंने सबसे पहले किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हार्मोन्स किस भाषा का है? हार्मोन शब्द जो है वो ग्रीक भाषा का है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, हार्मोन्स कार्य करते हैं तो हार्मोन्स जो होते हैं रासायनिक संदेशवाहक का कार्य करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हार्मोन्स उत्सर्जित होते हैं तो कैसे उत्सर्जित होते हैं दोस्तों? जंतुओं की जीवित कोशिकाओं द्वारा होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हार्मोन्स का अणुभार कम होने के कारण गुजरते हैं तो ये प्लाज्मा झिल्ली से गुजरते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हार्मोन्स ऊतकों में कार्य करते हैं तो कौन से ऊतकों में? को एंजाइम की भांति करते हैं कार्य ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मेंटल एक्टिविटीज़ हार्मोन्स किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो ये जो होता है थायराइड ग्रंथि से स्रावित होता है। दोस्तों आपको ये फर्स्ट पार्ट मिल रहा है, दूसरा पार्ट बहुत ही जल्दी आ जाएगा, आप देखने ना भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पड़ जाएगा उसका। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर अगले की तरफ। हार्मोन्स कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? तो हार्मोन्स जो होते हैं 2 टाइप्स के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जुगाली करने वाले पशुओं का आमाशय कितने भागों में बटा होता है दोस्तों? तो ये दोस्तों जो होता है 4 भागों में बटा होता है, रोमेन, रेटिकुलम, ओवेसम और ओबोमेसम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विटामिन शब्द दिया था, विटामिन शब्द दोस्तों किसने दिया था? फंक ने दिया था, 1912 ईस्वी में दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, विटामिन कितने प्रकार के होते हैं? तो दोस्तों विटामिन जो होते हैं 2 टाइप्स के होते हैं, फैट में घुलनशील और जल में घुलनशील। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जल में घुलनशील विटामिन में कौन कौन तत्व उपस्थित होते हैं? तो जल में घुलनशील जो विटामिन होते हैं उसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन उपस्थित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, विटामिन B1 का संश्लेषण सर्वप्रथम किया किसने किया था दोस्तों? तो विलियम्स ने 1936 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, थायमीन का सूत्र होता है, तो दोस्तों थायमीन का सूत्र जो होता है C12H18Cl2N4O5 होता है दोस्तों। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। बहुत ही जल्दी सेकंड पार्ट भी इसका आएगा दोस्तों, देखिए ना, देखना ना भूलिएगा, जिससे आपके अच्छे अंक प्राप्त हो सकें। Thanks for watching दोस्तों।